हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे एलिफेटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इसे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने एस एन वन रिएक्शन को कवर किया था। इस रिएक्शन में हम लोग, इस लेक्चर में हम लोग एस एन टू रिएक्शन को कवर किया जाएगा। हम लोग देखते हैं एस एन टू रिएक्शन में सबसे पहले हम लोग एस एन टू रिएक्शन का देखते हैं। S N two reaction first of all, S N two reaction, S N two reaction में फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे एस, एन और टू तीनों का हम लोग मीनिंग देखा जाएगा क्या क्या होता है। जैसे टू मीन्स होता है bimolecular, means two molecule participate in S N two reaction, that's why here two is mentioned in S N two. And N means nucleophilic या न्यूक्लियोफाइल या nucleophilic, N means nucleophilic, S means substitution, S means हो जाएगा सब्स्टिट्यूशन। अगर, अ, पूरा नाम देखा जाए तो हो जाएगा bimolecular nucleophilic, bimolecular nucleophilic, nucleophilic substitution reaction, substitution reaction, substitution, substitution reaction. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग, लोग, अ, यहाँ पे एस एन टू रिएक्शन को देखते हैं कि कै-, किस कितने स्टेप में होता है। Actually S N two reaction जो होता है एक स्टेप में कंप्लीट होता है, सिंगल स्टेप रिएक्शन होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग स्टेप, अ, इसका, अ, single step S N two reaction देखते हैं कैसे कैसे होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें हम लोग एक कायरल मालिक्यूल लेते हैं। जैसे सकते कार्बन है, कायरल मालिक्यूल मीन्स होता है वह का, अ, वह का, कार्बनिक मालिक्यूल या ऑर्गेनिक मालिक्यूल जिसका कार्बन एटम जो की जो वैलेंसी होती है डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से, अ, कंप्लीट होती है, तो उस का, का पर्टिकुलर कार्बन को बोलता है कायरल कार्बन बोलते हैं। अगर इस कायरल मालिक्यूल का रिएक्शन हम लोग एक न्यूक्लियोफाइल, जैसे हम यहाँ पे हाइड्रोक्साइड आयन लिया गया है, इससे रिएक्शन करा दिया जाएगा, तो जो ये न्यूक्लियोफाइल या हाइड्रोक्साइड आयन होता है वो बैक साइड अटैक करता है। एस एन टू रिएक्शन की ये खास बात होती है कि जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो बैक साइड अटैक करता है।
बैक साइड अटैक के बाद एक हमको ट्रांजिशन स्टेट मिलता है जिसमें फाइव बॉन्ड्स बनते हैं। ये जो होता है न्यूक्लियोफाइल या OH का कार्बन से बॉन्ड फॉर्मेशन होता है और ये बॉन्ड लीविंग ग्रुप से बॉन्ड लीव करता है, लीविंग ग्रुप बॉन्ड ब्रेकिंग होता है यहाँ पे। और ये तीन मालिक्यूल होते हैं हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम एंड फ्लोरीन। तो ये हमारा एक ट्रांजिशन स्टेट बन जाता है जिसमें फाइव बॉन्ड्स होते हैं और इसको, इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है, मीन्स इस ट्रांजिशन स्टेट को बोला जाता है ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। इस ट्रांजिशन, ये होता है ट्रांजिशन स्टेट। और इसका स्ट्रक्चर अगर पूछा जाए, बहुत सारे एग्जाम में पूछता है कि SN2 reaction में जो ट्रांजिशन स्टेट बनती है उसका स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चर या संरचना क्या होती है, उसका जो होता है वो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल होता है। और फर्दर ये होगा कि जो इस रिएक्शन में जो न्यूक्लियोफाइल और कार्बन के बीच जो जो डॉट से बॉन्ड दिखाया गया, ये बॉन्ड फॉर्मेशन दिखाया गया है, क्योंकि बॉन्ड, बॉन्ड मेकिंग और बॉन्ड ब्रेकिंग साइमल्टेनियसली दोनों साथ में होते हैं। इधर से न्यूक्लियोफाइल का बॉन्ड कार्बन से जुड़ेगा और उसके अपोजिट साइड में जो लीविंग ग्रुप होता है उसका बॉन्ड जो होता है बॉन्ड ब्रेकिंग होता है। ये ट्रांजिशन स्टेट बनता है। ये जो हाईली अनस्टेबल होता है, इस ट्रांजिशन स्टेट को हम आइसोलेट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, हम देख सकते हैं बॉन्ड ब्रेकिंग और बॉन्ड मेकिंग दोनों दिखाया गया है। अब यहाँ पे हम लोग प्रोडक्ट बनाएंगे। यहाँ पे जो बैक साइड अटैक होता है तो टोटल इन्वर्जन और इन्वर्जन हो जाता है, जिसको बोला जाता है इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन बोला जाता है। देख सकते हैं जैसे सबस्ट्रेट का जो स्ट्रक्चर था जस्ट इसका रिवर्स हो, हो जाता है बैक साइड अटैक की वजह से। अगर इसका हम लोग आर एस नॉमेनक्लेचर किया जाए और उसमें प्रियोरिटी ऑर्डर दिया जाए तो ये प्रियोरिटी ऑर्डर हो जाएगा। तो इसमें देख सकते हैं हम कि अगर रोटेशन कराएंगे तो ये क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे, one two three clockwise rotation show करेगा, क्लॉकवाइज रोटेशन होगा। चूंकि इसका जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप है वो एबव the plane है, इसलिए यहाँ पे गोल्डन रूल लगाया जाएगा। अगर आर का कॉन्फ़िगरेशन आएगा तो आर जो हो जाएगा एस में चेंज हो जाएगा। ये आर एस नॉमेनक्लेचर का रूल होता है। अगर fourth priority group below the plane नहीं है, अगर एबव the plane या किसी और प्लेन में है, तो जो अगर आर नॉमेनक्लेचर आ रहा है तो आर जो होता है एस में कन्वर्ट हो जाता है। तो सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल का जो कॉन्फ़िगरेशन होगा एस कॉन्फ़िगरेशन होगा। वैसे ही हम लोग प्रोडक्ट यहाँ पे जो अप्लाई करते हैं वो गोल्डन रूल अप्लाई किया जाता है। अब सिमिलरली हम लोग प्रोडक्ट का भी नामन आर एस नामनक्लेचर कर सकते हैं, जैसे ओ एच हाइड्रोक्साइड आयन को फर्स्ट प्रायोरिटी दिया गया, फ्लोराइड को सेकंड दिया गया, ड्यूटेरियम को थर्ड और हाइड्रोजन को फोर्थ। और यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप जिसको दिया गया है वो एबव द प्लेन है, इसलिए गोल्डन रूल यहाँ पे अप्लाई होगा। ये, ये जो हो रहा है एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हो रहा है, मीन्स इसका जो नाम आर एस नामनक्लेचर से नाम जो एस आएगा, लेकिन ये जो एक्चुअल में होगा वो आर होगा, क्योंकि उसको कन्वर्ट कर देते हैं। अगर गोल्डन रूल लगाते हैं तो आर है तो एस में चला जाएगा, एस है तो आर में चला जाएगा। इस प्रकार देख सकते हैं तो सबस्ट्रेट का जो कॉन्फ़िगरेशन है एस है और वो चेंज हो रहा है आर में, इसी को बोला जाता है इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, जो कि SN2 reaction एक इंपॉर्टेंट बात होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग होती है जो कि हमको याद रखना, याद रखना ही पड़ेगा SN2 reaction में कि इन्वर्जन होता है। और एक चीज़ और याद रखेंगे, SN2 reaction में जो इन्वर्जन होता है वो 100% होता है। यहाँ पे जो होता है इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, और ये जो इन्वर्जन होता है वो 100% इन्वर्जन होता है, 100% इन्वर्जन होता है, 100% इन्वर्जन होता है यहाँ पे है। और इस इन्वर्जन को एक नाम से जाना जाता है जो कि एक साइंटिस्ट थे वॉल्डेन, इन्होंने इस, इस, इस चीज़ को बताया था, इसलिए उनके नाम पे इस इन्वर्जन को बोलते हैं वॉल्डेन इन्वर्जन बोला जाता है, वॉल्डेन इन्वर्जन। अब हम लोग SN2 reaction के रिएक्शन हम लोग होल रिएक्शन जो कि वन स्टेप में कंप्लीट होता है देख लिए हैं। अब इसके बाद हम लोग पॉइंट वाइज देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं SN2 reaction में। तो जो सबसे पहला पॉइंट ये होता है कि जो SN2 reaction होता है वह एक स्टेप में कंप्लीट होता है, जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल स्टेप में कंप्लीट होता है। SN1 reaction completed in one step. इस, इस चीज़ को हम लोग राइट डाउन कर लेते हैं यहाँ पे है कि SN2 reaction completed completed in one step, in one step.
और सेकंड पॉइंट ये होता है कि ये रिएक्शन जो होता है बाली बाई मालिकुलर रिएक्शन होता है। मीन्स इस रिएक्शन में जो होता है सबस्ट्रेट और बेस दोनों को कंसंट्रेशन जो होता है इंपॉर्टेंट होता है। जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है वो सबस्ट्रेट पे भी डिपेंड करता है और बेस पे भी जो लिया है तो उस पर डिपेंड, या सॉरी बेस नहीं न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल पे भी डिपेंड करता है। इसलिए ये रिएक्शन जो होता है बाई मालिकुलर रिएक्शन होता है। सेकेंड देखते हैं kinetics of S N two reaction, कि कितना ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होता है, रेट कितना होता है, इसका ऑर्डर कितना होता है इस SN2 reaction का। तो अगर इसका रेट लिखना हो, सब जो रेट होता है वो सबस्ट्रेट और न्यूक्लियोफाइल दोनों के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। तो अगर यहाँ पे इसके रेट को मेंशन किया जाए तो हम लिख सकते हैं rate equal to, rate is directly proportional to concentration of reactant, so यहाँ पे के नहीं होगा, concentration of reactant and concentration of nucleophile. Further अगर यहाँ पे जो रेट नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे जब अगर प्रोपोर्शनलिटी हटाया जाएगा तो rate equal to K, proportionality हटने पे के कांस्टेंट, रेट कांस्टेंट के आ जाएगा। Alkyl halide, concentration of alkyl halide into concentration of nucleophile, means जो रेट होता है दोनों पे डिपेंड करेगा, न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन पे भी और रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन पे और न्यूक्लियोफाइल के दोनों के कंसंट्रेशन पे इसका जो काइनेटिक्स होगा वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो ऑर्डर हो जाएगा रिएक्टेंट का कंसेंट के पावर पे वन और न्यूक्लियोफाइल के पावर पे वन, तो ऑर्डर अगर निकाला जाएगा one plus one is equal to two हो जाएगा। तो इसका ये जो हो जाएगा सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स हो जाएगा, second order, second order kinetics, second order kinetics. अब नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग देखते हैं कि न्यूक्लियोफाइल किस टाइप का लिया जाएगा। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल लिया जाएगा, वीक न्यूक्लियोफाइल लिया जाएगा, लार्ज न्यूक्लियोफाइल लिया जाएगा कि स्मॉल न्यूक्लियोफाइल लिया जाएगा, किस प्रकार का न्यूक्लियोफाइल लिया जाएगा। SN2 reaction का जो रेट है बहुत फास्ट रेट हो, बहुत उसका रेट ऑफ रिएक्शन या यील्ड जो बहुत अच्छी बने और रेट ऑफ रिएक्शन उसका फास्ट हो। तो SN2 reaction के लिए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल और स्मॉल बेस होना चाहिए। जो न्यूक्लियोफाइल होना चाहिए वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और जो बेस लेंगे उसकी साइज जो होनी चाहिए वो स्मॉल होनी चाहिए, जैसे कि हम इस रिएक्शन में देख सकते हैं।
यहाँ पे जो होता है बैक साइड अटैक होता है, इसलिए यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल का, की नीड होती है वो स्मॉल, अ, साइज के, अ, न्यूक्लियोफाइल के, अ, अ, नीड होती है। अगर, अ, बिग बल्कियर न्यूक्लियोफाइल अगर ले लेंगे तो ये बैक साइड अटैक यहाँ पे डिफिकल्ट हो जाएगा। अ, यहाँ पे हम लोग कुछ न्यूक्लियोफाइल के small, uh, uh, strong nucleophile and smaller that, uh, and smaller nucleophile से कुछ एग्जांपल देख सकते हैं। O H negative, N H two negative, C H three negative या, अ, methoxide negative, ethoxide negative, ethoxide ion या फिर साइनाइड आयन ले सकते हैं, एटसेट्रा। कुछ एग्जांपल्स हमने देखे हैं, अ, जो कि स्मॉल साइज के हैं और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं और ये SN2 reaction को फेवर करते हैं। और जो इस-, यहाँ पे जो, अ, न्यूक्लियोफाइल स्मॉल साइज का होना चाहिए। अब, अ, फर्दर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल लिया गया strong nucleophile small in size होगा। नेक्स्ट स्टेप देखते हैं कि इसमें ट्रां-, अ, इंटरमीडिएट या ट्रांजिशन स्टेट बनता है, इंटरमीडिएट नहीं बनता है SN2 reaction में। यहाँ पे जो बनता है एक ट्रांजिशन स्टेट बनता है और ट्रांजिशन स्टेट is formed. और जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होता है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि न्यूक्लियोफाइल जो अटैक करता है, जैसा कि हमने रिएक्शन में देखा है, अ, बैक साइड से अटैक करता है, opposite side of the leaving group. Nucleophile always attacks from the opposite side of the leaving group, या बोल सकते हैं 180 degree to the leaving group से अटैक करता है, अ, in SN2 reaction, attacks from opposite side of the opposite side of the leaving group, leaving group. या हम बोल सकते हैं कि हाइड्रोक्साइड आयन 182 लीविंग ग्रुप, या nucleophile, uh, is, uh, attacks, uh, uh, nucleophile attacks from 180 to leaving group, 180 degree to leaving group.
ये तो बात हो गई है न्यूक्लियो न्यूक्लियोफाइल की अटैक कहाँ से करेगा। तो याद रखेंगे SN2 reaction जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो अपोजिट साइड से ही अटैक करता है, बैक साइड, बैक साइड अटैक करता है या बैक अटैक इसमें पाया जाता है, इसलिए 100% यहाँ पे इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है, जैसा कि हमने रिएक्शन में देखा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि SN2 reaction में सॉल्वेंट किस प्रकार के लिए जाते हैं, कि SN2 reaction को वो कौन से सॉल्वेंट्स होते हैं जो SN2 reaction को फेवर करेंगे, उसका रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देंगे। तो इसमें जो होता है पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट लिया जाता है SN2 reaction में, जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है SN2 को उसको बढ़ा देते हैं, पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट लिया जाता है। सपोज अगर हम यहाँ पे पोलर सॉल्वेंट ले लेते हैं तो वो क्या करेंगे, जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल्स होता है उसको सॉल्वेट कर देते हैं। मीन्स न्यूक्लियोफाइल को जो सॉल्वेंट्स मॉलिक्यूल होते हैं वो चारों तरफ से घेर लेते हैं और उसकी साइज को क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। जब साइज उसकी बड़ी हो जाती है तो वो एज ए न्यूक्लियोफाइल नहीं काम करता, क्योंकि उसका साइज जब बड़ा हो जाता है तो बैक साइड अटैक यहाँ पे जो होता है वो पॉसिबल नहीं रह जाता है। क्योंकि जैसे हमने अभी रिएक्शन में देखा कि अगर न्यूक्लियोफाइल लार्ज लिया जाएगा तो बैक साइड अटैक जो हो जाएगा स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से बैक साइड अटैक नहीं हो पाएगा और लिविंग ग्रुप वहाँ से निकल नहीं पाएगा। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल होता है, जो न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं उनको सॉल्वेट कर देता है, उसकी साइज को क्या करता है, बढ़ा देता है। इसलिए SN2 reaction में जो हम सॉल्वेंट लेते हैं पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट लिया जाता है। कभी भी पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट लेके SN2 reaction perform नहीं किया जा सकता, क्योंकि रेट ऑफ रिएक्शन उसका जो हो जाएगा बहुत ही पुअर हो जाएगा और यील्ड भी उसका बहुत पुअर हो जाएगा। तो आ, कुछ सॉल्वेंट्स मॉलिक्यूल्स के एग्जांपल देखते हैं जो SN2 reaction में को फेवर करते हैं। पहला एग्जांपल जैसे DMF लिया गया है। DMF का पूरा नाम जो होता है di methyl formamide, di methyl formamide, formamide. इसका स्ट्रक्चर भी हम लोग बना सकते हैं, C H three C H O N C H three C H three से लग जाएगा, इसी का नाम होता है, आईयूपीएसी नाम लिखा जाएगा तो डाई मिथाइल फार्मामाइड हो जाएगा। ये पहला हो गया। दूसरा हम लोग लिख सकते हैं DMSO, डाई जिसका पूरा नाम होता है डाई मिथाइल सल्फॉक्साइड। और जैसा कि इसका स्ट्रक्चर भी देख सकते हैं हम लोग हैं डाई मिथाइल सल्फॉक्साइड का, सल्फर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और दो सी एच थ्री ग्रुप लग जाएगा, मिथाइल ग्रुप लग जाएगा, इसी को बोलेंगे डाई मिथाइल सल्फॉक्साइड होता है। ये बहुत ही बेटर सॉल्वेंट, गुड सॉल्वेंट होता है SN2 reaction के लिए। थर्ड एग्जांपल हम लोग देखते हैं, थर्ड सॉल्वेंट हम लोग देखते हैं क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म जिसका फार्मूला होता है C H C L three.
और नेक्स्ट सॉल्वेंट देख सकते हैं D C M D C M जिसका पूरा नाम होता है डाइक्लोरोमीथेन डाइक्लोरोमीथेन और इसका फार्मूला होता है C H two C L two. और इसके हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पे देखते हैं। जैसा कि हमने बताया है, इस रिएक्शन में जो होता है हंड्रेड परसेंट इन्वर्जन होता है और उसको एक पर्टिकुलर नाम से जाना जाता है जिसको बोलते हैं वॉल्डेन इन्वर्जन वॉल्डेन इन्वर्जन और ये जो होता है हंड्रेड परसेंट इन्वर्जन होता है। एग्जाम में पूछा जाता है कि एस एन टू रिएक्शन में इन्वर्जन कितना परसेंट होता है, तो याद रखेंगे जो इसमें इन्वर्जन होता है उसको वॉल्डेन इन्वर्जन के नाम से जाना जाता है, वो हंड्रेड परसेंट होता है। सेकंड पॉइंट देखते हैं कि एस एन टू रिएक्शन में केवल एक ही प्रोडक्ट बनता है, मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट इसमें बनते नहीं है, केवल एक ही प्रोडक्ट बनता है। Only one product is formed in S N two reaction. अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि एस एन टू रिएक्शन में किस प्रकार के सबस्ट्रेट यूज किए जाते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा फास्ट होगा, Means one degree three degree one degree two degree और थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड्स में uh, देखा जाएगा किस किस एल्किल हैलाइड्स को लिया जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा इसका वो फास्ट होगा। Substrate used in S N two reaction, substrate used in S N two reaction. जैसा कि हमको पता है कि एस एन टू रिएक्शन में जो होता है वो बैक साइड अटैक होता है। एस एन टू रिएक्शन में न्यूक्लियोफाइल जो होता है बैक साइड से अटैक करता है, बैक साइड अटैक होता है एस एन टू रिएक्शन में। इसलिए सबस्ट्रेट में स्टेरिक फैक्टर या स्टेरिक क्राउडिंग जितना कम होगा एस एन टू रिएक्शन उतना ही फास्ट होगा। सबस्ट्रेट में स्टेरिक फैक्टर जितना कम होगा, जितना कम बल्कि ग्रुप लिया जाएगा सबस्ट्रेट के, सबस्ट्रेट से, वो reaction S N two reaction उतना ही फास्ट होगा। सबस्ट्रेट में स्टेरिक फैक्टर जितना कम होगा, जितना कम होगा वो रिएक्शन जो हो जाएगा उतना ही फास्ट होगा।
वो SN2 reaction उतना ही फास्ट होगा। या हम देख सकते हैं अगर स्टेरिक फैक्टर ज़्यादा होता है तब SN2 reaction के केस में क्या होता है। अगर यहाँ पे स्टेरिक स्टेरिक फैक्टर को बढ़ा दिया जाएगा तो जो बैक साइड अटैक न्यूक्लियोफाइल का होता है वो क्या होता है कि हिंडर्ड हो जाएगा। इसलिए इस SN2 reaction अगर स्टेरिक फैक्टर ज़्यादा होता है तो SN2 reaction जो हो जाएगा उसका रेट जो हो जाएगा स्लो हो जाएगा और वहाँ पे यील्ड भी जो हो जाएगी बहुत पुअर हो जाएगी, रिएक्शन जो हो जाएगा SN2 reaction बहुत स्लो हो जाएगी। अब हम लोग देखते हैं एल्किल हैलाइड की reactivity order in SN2 reaction, मतलब ऐसे कौन-कौन से एल्किल हैलाइड्स लिए जाएँगे कि SN2 reaction का रिएक्शन का जो रेट होगा वो हाई होगा या फास्ट होगा। तो इस केस में हम देख सकते हैं अगर हम लोग एल्किल हैलाइड की रिएक्टिविटी ऑर्डर देखते हैं इन SN2 reaction में, alkyl halide reactivity, reactivity order in SN2 reaction, in SN2 reaction, तो rate of reaction SN2 में जो होता है सबसे फास्ट जो होता है वो 1 डिग्री एल्किल हैलाइड में होता है या मिथाइल, मिथाइल, मिथाइल हैलाइड में होता है। फिर उसके बाद 1 डिग्री एल्किल हैलाइड जैसे C S three, C S two, कोई भी लिविंग ग्रुप होता है या कोई हैलाइड्स होता था या कोई अच्छा लिविंग ग्रुप हो सकता है यहाँ पे। अ, इसका रिएक्शन जो होता है, स्लो होता है in comparison to methyl halide से, या सेकेंड डिग्री एल्किल हैलाइड का रिएक्शन, रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है और कम होता है, C S three X two degree alkyl halide, इसका जो रेट होता है टू डिग्री एल्किल हैलाइड, इसका जो रेट होता है फास्ट होता है in compare to 3 degree alkyl halide से, सी एस थ्री एक्स, ये 3 डिग्री एल्किल हैलाइड है जिसका रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है इससे बहुत ही ज़्यादा कम होता है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि जो SN2 reaction होता है वो सबसे फास्ट होता है मिथाइल हैलाइड में, फिर इथाइल हैलाइड में, फिर two two degree alkyl halide, फिर उसके बाद सबसे ज़्यादा जो हो, सबसे, सबसे क्लो स्लो होता है या कि बोल सकते हैं कि 3 डिग्री एल्किल हैलाइड में SN2 reaction नहीं होता है। तो जैसा हम लोग इस ऑर्डर में देख सकते हैं, और ये ऑर्डर जो होता है इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कभी-कभी सबस्ट्रेट एल्किल हैलाइड्स के कुछ एग्जांपल्स दे देंगे, उनको बोलेंगे रिएक्टिविटी के ऑर्डर में उसको अरेंज करने के लिए, इंक्रीजिंग ऑर्डर या डिक्रीजिंग ऑर्डर में उसको अरेंज करने के लिए।
अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे, हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोग कंपैरिजन करते हैं ऐसे एक टेबल बना के, जहाँ पे एल्किल ब्रोमाइड लेते हैं, फिर यहाँ पे क्लास होता है जहाँ पे 1 degree, 2 degree, 3 degree alkyl halides को मेंशन किया जाएगा, और तीसरे कॉलम में हम लोग लेते हैं relative rate of SN2 reaction कि एस एन टू को कौन सा सबस्ट्रेट होगा तो उसका रेट कितना, कितना ज़्यादा होगा, कितना फास्ट रिएक्शन होगा वो। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहला एग्जाम्पल जो लेते हैं वो मिथाइल ब्रोमाइड का लिया जाएगा, C H three B R, ये जो होता है जीरो डिग्री होता है, जीरो डिग्री एल्किल हैलाइड बोलते हैं इसको है, और इसका जो रेट होता है वो 1200, इसका रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है ट्वेल्व हंड्रेड होता है, rate of relative rate of SN2 reaction जो 1200 हो जाएगा इसका रेट जो हो जाएगा। और अगर हम लोग सेकेंड मालिक्यूल देखते हैं, इथाइल ब्रोमाइड, ये जो होता है वन डिग्री एल्किल हैलाइड होता है, one degree alkyl halide R E X means alkyl halide, इसका जो रेट होता है फोर्टी होता है, मीन्स रिएक्शन का रेट जो है घट जाएगा, और आर ग्रुप जैसे बढ़ा, जैसे जैसे बढ़ाते जाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन जो हो जाएगा उसका घटता जाएगा। सबसे याद रखेंगे सबसे फास्ट जो होता है वो मिथाइल, मिथाइल हैलाइड के डेरिवेटिव्स में ही जो एस एन टू का रिएक्शन जो रेट होता है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, जबकि टू डिग्री में सिक्सटीन नहीं, ये, ये वन होता है, इसका जो रेट होता है वो वन होता है। यहाँ पे हो जाएगा इसका रेट जो हो जाएगा वो वन हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं three degree alkyl, alkyl, three degree alkyl bromide में, तो केस में देखते हैं C H three C H three B R, ये थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड है, इसका जो रेट होगा इसमें थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड में या ब्रोमाइड में एस एन टू रिएक्शन पाया ही नहीं जाता, होता ही नहीं, कोई चांसेस नहीं यहाँ पे रिएक्शन SN2 reaction हो। यहाँ पे जो रेट होता है वो जीरो होता है या रिएक्शन नहीं पाया जाता है, SN2 reaction इसमें नहीं पाया जाता है due to the three bulky groups, क्योंकि यहाँ पे बल्की ग्रुप लगे हो तो बैक साइड अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे जो rate of reaction SN2 का होता है वो जीरो होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि लीविंग ग्रुप कैसा लिया जाए कि rate of S N to का जो रेट है वो इंक्रीज हो जाए, किस प्रकार के लीविंग ग्रुप्स को लिया जाए।
वह किस प्रकार के लिविंग ग्रुप जो होते हैं SN2 reaction को फेवर करेंगे और किस प्रकार के लिए लिविंग ग्रुप्स होंगे जो S N reaction S N two reaction के रेट को कम कर देंगे या फिर इसके रेट को बढ़ा देंगे। तो लिविंग ग्रुप जो SN2 reaction के लिए जो लिविंग ग्रुप होना चाहिए वो बेटर लिविंग ग्रुप होना चाहिए, क्योंकि better leaving group shows fast S N two reaction, better leaving group shows fast SN2 reaction, SN2 reaction. या फिर सिंपली हम लोग यहाँ पे रिएक्शन, सिंपली हम लोग यहाँ पे हैलाइड्स के लिविंग टेंडेंसी को कंपेयर कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा जो लिविंग ग्रुप होता है आयोडाइड होता है, फिर ब्रोमाइड, क्लोराइड, उसके सबसे पुअर जो होता है वो फ्लोराइड आयन होता है, फ्लोराइड आयन होता है। तो ऐसे हम लोग देख सकते हैं कि हमने SN2 reaction के सारे पॉइंट्स को कवर किया है, जो जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि कॉम्पिटिटिव पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। आप उठा के कोई भी मॉडल पेपर देख लेंगे तो आपको कुछ ना कुछ पॉइंट्स वहाँ से, इस लेक्चर से वहाँ से कुछ ना कुछ क्वेश्चन बन ही जाएंगे। और लास्ट में हम लोग देखेंगे जो कि इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है इसका, कि किस प्रकार के सबस्ट्रेट में SN2 reaction जो होता है नहीं पाया जाता है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है SN2 reaction का। बहुत से सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो कि अभी जो लेक्चरर जीआईसी का एग्जाम जो हुआ था उसमें भी इससे क्वेश्चन आए थे, कंपैरिजन करने के लिए पूछा था ये। तो हम लोग देखते हैं कि सबस्ट्रेट इन विच किसमें किसमें SN2 reaction नहीं पाया जाएगा। Substrate in which SN2 reaction is not possible, SN2 reaction is not possible, is not possible. तो इसमें सबसे पहला मॉलिक्यूल जो हम लोग लेते हैं वो टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड लेते हैं, टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड क्लोराइड लेते हैं। इसका स्ट्रक्चर भी हम लोग देख सकते हैं कि कैसा होता है। तो यहाँ पे सी एल लगेगा, यहाँ पे C S three, C S three, C S three हो जाएगा। और टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड में देख सकते हैं तीन बल्कि ग्रुप्स लगे हुए हैं, तीन सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए वन टू थ्री थ्री तीन सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं। तो यहाँ पे बैक साइड न्यूक्लियोफाइल का जो बैक साइड अटैक होता है, इतना स्टेरिक क्राउडिंग ज़्यादा हो जाता है टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड में कि यहाँ पे बैक साइड अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है। तो अगर रीजन दिया जाएगा S N two reaction is why S N two reaction is not possible in this molecule, तो लिखेंगे reaction is not possible due to steric factor, due to steric factor.
Due to steric factor. Second molecule देखते हैं हम लोग हैं नियोपेंटिल, नियोपेंटिल पेंटिल क्लोराइड। इसका भी स्ट्रक्चर हम लोग देख सकते हैं। हाँ, ये जो होता है टोटल नंबर ऑफ कार्बन जो होते हैं इसमें पाँच होता है, और इस जब तीन एक कार्बन से तीन सी एच थ्री ग्रुप लगे हो तो उसको नियो, नियो और एक सी एच टू कार्बन एडिशन में लगा हो तो उसको नियो पेंटिल ग्रुप बोला जाता है। क्लोराइड लगा है तो वो हो जाएगा नियो पेंटिल क्लोराइड। और इस केस में भी देखा जाए तो जैसे यहाँ पे भी तीन C H three group bulky groups लगे हुए हैं जो कि एक स्टेरिक क्राउडिंग क्रिएट कर देते हैं, जिस, जिसकी वजह से यहाँ पे भी बैक साइड न्यूक्लियोफाइल का अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है। तो इस केस में भी जो SN2 रिएक्शन क्यों नहीं पाया जाता, तो, तो हम बोल सकते हैं कि due to the steric factor, due to steric factor. Third example हम लोग देखते हैं क्लोरोबेंजीन का। क्लोरोबेंजीन इसका स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं पाई बॉन्ड को शो करते हुए एक सी एल लगा देंगे और सी एल के पास देखते हैं कि यहाँ पे इसके पास जो होता है लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तीन लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं जो कि रेजोनेंस में जाते हैं, रेजोनेंस में जाएँगे और बेंजीन रिंग के ऊपर जो होता है नेगेटिव चार्ज आ जाता है और कार्बन और हैलाइड या लिविंग ग्रुप के बीच में जो होता है डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाता है, इसलिए इस बॉन्ड को तोड़ना जो होता है इम्पॉसिबल हो जाता है, इसलिए इसको तोड़ना जो होता है इम्पॉसिबल होता है। जैसे कि हम स्ट्रक्चर में देख सकते हैं डबल बॉन्ड करेक्टर कैसे आता है थ्रू द रेजोनेंस। यहाँ पे जो है नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ये, ये पाई बॉन्ड्स हो जाएँगे। यहाँ पे देख सकते हैं लिविंग ग्रुप के बीच में कार्बन और लिविंग ग्रुप के बीच में जो हो जाएगा वो डबल बॉन्ड आ जाएगा। इसलिए यहाँ पे बॉन्ड को तोड़ना, न्यूक्लियोफाइल का अटैक करके सीएल को बाहर निकलना इम्पॉसिबल होता है due to the, due to better leaving group. Cl is the better leaving group, but due to double bond character it, uh, it loses its, uh, loses its leaving, uh, character. Due to the double bond character it loses its, that's why here in this case Cl acts as a poor leaving group. तो हम इसमें लिख सकते हैं पुअर लिविंग ग्रुप के कारण जो होता है, ये, ये जो होता है SN2 रिएक्शन नहीं देता है। एक्चुअली देखा जाए तो क्लोरोबेंजीन जो होता है SN2 और SN1 दोनों रिएक्शन नहीं देता है, क्योंकि यहाँ पे आयोनाइजेशन Cl कार्बन और Cl के बॉन्ड को आयोनाइज करना भी क्या होता है, इम्पॉसिबल होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो रीजन दिया जाएगा तो due to the double bond, double bond character between carbon and chlorine की वजह से ये जो होता है पुअर लिविंग ग्रुप हो जाता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विनाइल क्लोराइड लेते हैं, जिसका स्ट्रक्चर हम बना सकते हैं, कुछ इस प्रकार होगा। इसका नाम हो जाएगा क्लोरोबेंजीन। ये जो हम स्ट्रक्चर बना रहे हैं ये स्ट्रक्चर है विनाइल क्लोराइड का। यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि जो क्लोरीन एटम होता है विनाइल क्लोराइड, इस पे जो क्लोरीन एटम है इसके पास भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं जो कि रेजोनेंस में जाते हैं। और सिमिलरली क्लोरोबेंजीन, यहाँ पे भी जो कार्बन और क्लोरीन के बीच में तो डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, इसलिए चाहे एस एन वन रिएक्शन हो या SN2 reaction हो, दोनों यहाँ पे पॉसिबल नहीं होते हैं। तो अगर इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाया जाएगा तो C H two negative charge आ जाएगा इस पर, single bond C H double bond C L positive हो जाएगा। और यहाँ पे reaction vinyl chloride SN2 reaction या एस एन वन रिएक्शन नहीं देता है due to the double bond character, same reason हो जाएगा जो कि क्लोरोबेंजीन के केस में है। uh, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ बढ़ते हैं जो कि SN2 reaction शो नहीं करता है। ये सारे एग्जाम्पल्स जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। जैसे हम नेक्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं क्लोरोसाइक्लोप्रोपेन। क्लोरोसाइक्लोप्रोपेन, क्लोरोसाइक्लोप्रोपेन में भी हम देख सकते हैं कि यहाँ पे भी बैक साइड अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है due to the large group. Back side attack is not possible in this molecule, that's why this molecule also does not show SN2 reaction. Back side attack is not possible. Back side attack is not possible in this case. Next example देखते हैं, छठवां एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट पेज पे इसको देखते हैं हम लोग हैं। तो यहाँ पे हम लोग छठवां एग्जाम्पल देखते हैं या नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें कि SN2 reaction नहीं पाया जाएगा।
छठवां एग्जाम्पल जो हो जाएगा इसका, एक ये कार्बन कार, कार्बनिक मालिक्यूल हो जाएगा जिसमें फाइव मेंबर रिंग होगा और डबल बॉन्ड पाया जाएगा और यहाँ पे फिफ्थ कार्बन पे जो हो जाएगा सी एल लगा होगा। अगर हम लोग एस एन वन और एस एन टू दोनों इस मालिक्यूल के लिए S N one S N two दोनों रिएक्शन को कंपेयर करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि एस एन वन रिएक्शन में जो पहला स्टेप होता है वो आयोनाइजेशन होता है। तो आयोनाइजेशन होता है और आयोनाइजेशन के बाद जो होता है कार्बोकेटाइन बनता है। आयोनाइजेशन होगा और यहाँ पे जो हो जाएगा कार्बोकेटाइन बनेगा। और ये जो होता है कार्बोकेटाइन बनता है वो फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम होता है। तो हकल्स रूल के अनुसार ये जो होते हैं कंपाउंड जो होते हैं वो एंटी एरोमेटिक होते हैं, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं ये, जो कि हाईली अनस्टेबल होते हैं। जितने भी एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, कोई भी रिएक्शन कोई रिएक्शन नहीं देते हैं, या बोल सकते हैं ये, ये जो एंटी एरोमेटिक कंपाउंड है जल्दी बनते नहीं हैं, वो किसी न किसी से डाइमेराइज हो जाते हैं या किसी न किसी से रिएक्ट कर जाते हैं, इसके इंटरमीडिएट से कभी आइसोलेट नहीं किया जा सकता। ये जो होते हैं हाईली अनस्टेबल होते हैं या वो पर्टिकुलर रिएक्शन देते ही नहीं हैं। इसलिए इस केस में देख सकते हैं कि एस एन वन रिएक्शन जो होगा वो नहीं होगा, पॉसिबल नहीं होगा इस, इस केस में, क्योंकि ये जो होते हैं वो एंटी एरोमेटिक्स हो जाते हैं जो कि हाईली अनस्टेबल होते हैं। दूसरा हम लोग देख सकते हैं सेम मालिक्यूल के लिए एस एन टू रिएक्शन में क्या पॉसिबिलिटी होती है कि ये एस एन टू रिएक्शन देगा कि नहीं देगा। एक्चुअली सी एल जो जिस कार्बन से जुड़ा हुआ वो एक बल्कि रिंग है, तो यहाँ पे बैक साइड अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए एस एन टू रिएक्शन जो होता है इस मालिक्यूल में पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि back side attack is not possible in this molecule. Back side attack is not possible, not possible. That's why this molecule does not show SN2 reaction. ये मॉलिक्यूल जो होगा SN2 reaction नहीं शो करेगा। इस प्रकार हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ बढ़ते हैं। एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल लेते हैं। हम देख सकते हैं कि जो यहाँ पे लीविंग ग्रुप या हैलाइड आयन लगा हुआ है ब्रिज हेड पे लगा हुआ है। ये जो क्लोराइड आयन लगा हुआ है यहाँ पे ब्रिज हेड पे लगा हुआ है, ब्रिज हेड पोजीशन इसको बोला जाता है जहाँ जिस कार्बन से लगा हुआ। तो यहाँ पे इस केस में जो होता है बैक साइड अटैक भी पॉसिबल नहीं होता है। इस कार्बन को जो हम लोग बोलते हैं ब्रिज हेड पोजीशन बोलते हैं।
अगर इस केस में एस एन वन रिएक्शन को परफॉर्म किया जाए तो एस एन वन रिएक्शन में जो फर्स्ट स्टेप होता है वो फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन होता है। अगर देखा जाएगा तो इसमें जो सी एल बाहर निकल जाएगा, आयोनाइज फर्स्ट स्टेप में आयोनाइज होगा और एक कार्बोकेटायन बनेगा, उसको बोलते हैं ब्रिज हेड कार्बोकेटायन बोलते हैं, जो कि हाईली अनस्टेबल होता है। यहाँ पे कार्बोकेटायन बनेगा, सी, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा जो कि ब्रिज हेड पे है। और हमको पता है कि जो ब्रिज हेड कार-, कार्बोकेटायंस होते हैं वो क्या होते हैं, अनस्ट-, अनस्टेबल होते हैं, जिसमें कि फर्दर न्यूक्लियोफाइल का अटैक जो होता है पॉसिबल नहीं होता है। और एक्चुअली ये कार्बोकेटायन ही अनस्टेबल होते हैं इस पे, क्योंकि इसका कार्बोकेटायंस जो होते हैं उनका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है एस पी टू होता है और स्ट्रक्चर क्या होता है ट्राइगोनल प्लानर होता है। तो एक्चुअली ये स्ट्रेन्ड रिंग होती है, लेकिन जो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है वो मॉलिक्यूल अपने आप को प्लेन, एक प्लेन में रखना चाहेगा, लेकिन यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए ये जो कार्बोकेटायन होते हैं वो हाईली अनस्टेबल होते हैं, अनस्टेबल, इसलिए S N two reaction is not possible, S N two reaction not possible. Similarly हम लोग एस एन टू रिएक्शन को अगर कंपैरिजन किया जाता है तो एस एन टू रिएक्शन में जो होता है बैक साइड अटैक होता है, हाँ बैक साइड अटैक होता है। सेम मालिक्यूल में अगर देखा जाए तो न्यूक्लियो एस एन टू रिएक्शन में बैक साइड अटैक होता है, जो कि बैक साइड अटैक इसमें पॉसिबल नहीं होता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि this molecule also does not show the S N two reaction, क्योंकि back side attack is not possible, back side attack is not possible, back side, uh, S N, that's why the, uh, S N two reaction does not occur. अब हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, सी एच थ्री एफ, जिसका नाम हो जाएगा फ्लोरोमीथेन या मिथाइल फ्लोराइड, फ्लोरोमीथेन इसका नाम हो जाएगा, अभी बेसिक नाम हो जाएगा इसका फ्लोरोमीथेन। इसमें जो फ्लोराइड आयन लिया गया है, जो लीविंग ग्रुप लिया गया है, जो कि बहुत ही पुअर लीविंग ग्रुप होता है। फ्लोराइड आयन जो होता है उसकी लीविंग टेंडेंसी जो होती है बहुत ही कम होती है, क्योंकि कार्बन और फ्लोरीन बॉन्ड्स जो होते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स होते हैं, बॉन्ड होते हैं, इसलिए इसको ब्रेक डाउन करना इतना ईजी नहीं होता है। तो fluorine is a very poor leaving group, leaving group जो होती है ये बहुत, इसकी जो लीविंग टेंडेंसी होती है बहुत ही पुअर होती है, क्योंकि सी एफ बॉन्ड जो होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है।
C F bond जो होता है इसमें है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसकी लिविंग टेंडेंसी जो होती है बहुत ही पुअर होती है, strong bond. Is, that's why SN2 reaction is not possible here, and SN1 reaction is also not possible here, uh, क्योंकि, uh, SN1 reaction में जो होता है फर्स्ट स्टेप आयोनाइजेशन होता है, जो कि, जो कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि सी क्लो कार्बन और फ्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड होता है बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, तो फर्स्ट स्टेप जो होता है SN1 में आयोनाइजेशन होता है, चूँकि, uh, आयोनाइजेशन स्टेप इसमें नहीं पाया जाएगा due to the strong bond, that's why, um, uh, fluoromethane में SN1 reaction is also not possible. हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं जिसमें SN2 reaction पाया जाएगा, SN1 reaction और SN2 reaction को कंपैरेटिव इसको हम लोग स्टडी करते हैं, देखते हैं इसमें क्या होता है। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल होता है, ये भी कई बार पूछा गया है। C H three C O C H two C L. अगर सपोज यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग SN1 reaction, अ, परफॉर्म करते हैं और इसका फर्स्ट स्टेप में क्या होता है कि कार्बन और, अ, कार्बन और लिविंग ग्रुप या क्लोराइड का, अ, बॉन्ड क्लीवेज होता है। ये बॉन्ड कार्बन और क्लोरीन का बॉन्ड क्लीवेज होगा और एक कार्बोकेटाइन बन जाएगा, C H two, sorry, C H two positive, C H two positive. तो इस मॉलिक्यूल में देख सकते हैं जो C H three C O होता है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है। कार्बोकेटाइन के ऊपर जो होता है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम होती है, अगर उससे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लग जाता है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होती है और वो कम कर देता है। इसीलिए अगर किसी भी कार्बोकेटाइन से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ होता है तो वो हाईली अनस्टेबल होते हैं। अ, ये सी एच थ्री जो, अ, सी एच थ्री पॉजिटिव के ऊपर चार्ज जो है पॉजिटिव है, तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अगर लग जाएगा तो वो क्या करेगा, सिस्टम को और अनस्टेबल कर देता है। और तो बोल सकते हैं ये जो कार्बोकेटाइन है वो हाईली अनस्टेबल हो जाते हैं, अनस्टेबल कार्बोकेटाइन हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पे SN2 reaction जो होता है वो पॉसिबल नहीं होता है। इस केस में आ, आ, किसी भी कार्बोकेटाइन से अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हों तो वहाँ पे SN1 reaction जो होता है पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो होता है कार्बोकेटाइन को डीस्टेबलाइज्ड कर देता है। अगर यहाँ पे एक एग्जांपल देखा जाए, इन जनरल रिएक्शन देखा जाए कि सी, अल्फा का कार्बन की, अल्फा कार्बन से अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दिया जाए, अगर यहाँ पे अल्फा ग्रुप लगा दिया जाए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस कार्बन से जोड़ दिया जाए, जैसे कि nitro group, cyano, aldehyde, carbonyl group या कार्बोक्सिल ग्रुप लगा दिया जाए या एस्टर लगा दिया जाए, सॉरी, C double O R C double O R ester group लगा दिया जाए तो ये सारे जो होते हैं इस केस में जो होता है SN2 reaction जो होता है वो पॉसिबल नहीं होता है। अल्फा कार्बन से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है, इस जितने भी केस हमने बताया अगर किसी भी अल्फा कार्बन से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो वहाँ पे SN1 reaction जो होगा नॉट पॉसिबल हो जाएगा। यहाँ पे भी जो SN1 reaction होगा वो पॉसिबल नहीं होगा, नॉट पॉसिबल। और इस केस में भी जो हो जाएगा, जो पर्टिकुलर हम लोग एग्जाम्पल लिए हैं, यहाँ पे भी जो SN1 reaction जो होगा वो पॉसिबल नहीं होगा। इस केस में भी SN1 reaction is not possible, is not possible. इसको हम लोग साइड में करते हैं ताकि सेकेंड रिएक्शन को हम लोग देख सकें। अब यहाँ पे हम लोग कम, देखते हैं कि ये molecule SN2 reaction देगा कि नहीं देगा। तो हम लोग SN2 reaction की बात करते हैं तो यहाँ SN2 reaction में हमको जैसे पता है कि एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है और ट्रांजिशन, और हमको पता है कि transition state is stabilized by the electron withdrawing group, stabilized by electron withdrawing group, stabilized by electron withdrawing group. That's why SN2 reaction uh, will be fast in case of uh, electron withdrawing group, uh, uh, if that electron withdrawing group is attached with alpha carbon uh, of the leaving group. SN2 reaction इस केस में जो हो जाएगा वो फास्ट हो जाएगा। तो इन जनरल हम लोग एक जनरल फार्मूला बना सकते हैं, टाइप में बना सकते हैं, जिसमें बता सकते हैं कि SN2 reaction कब फास्ट होगा कब स्लो होगा। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को अल्फा कार्बन से जोड़ दिया जाए, जैसे एक्स कोई भी लीविंग ग्रुप लगा हुआ है सपोज, तो अल्फा कार्बन ये इसका है, अगर यहाँ पे जो होगा SN2 reaction जो होगा बहुत ही फास्ट होगा। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की जगह इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा दिया जाए तो यहाँ पे जो हो जाएगा ट्रांजिशन स्टेट को ये जो होगा डिस्टेबलाइज करेगा और यहाँ पे जो SN2 reaction जो हो जाएगा वो स्लो हो जाएगा। लेकिन अगर इसका कंपैरिजन अगर किया जाए SN1 reaction से, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हुए हैं अल्फा कार्बन से, तो वहाँ पे SN1 reaction fast होगा, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हुए हैं तो यहाँ पे SN2 reaction जो हो जाएगा बहुत ही, SN1 reaction जो हो जाएगा वो स्लो हो जाएगा। एज ए ट्रिक इसको हम लोग याद रख, रख सकते हैं कहाँ पे SN2 reaction fast होगा, कहाँ पे स्लो होगा, कहाँ पे SN2 reaction fast होगा, कहाँ पे स्लो होगा, किस केस में स्लो होगा।
लास्ट पॉइंट इस लेक्चर का हम लोग देखते हैं स्टेरिक फैक्टर। स्टेरिक फैक्टर जैसा कि हम जानते हैं कि सबसे पहले हम लोग देखते हैं S N one reaction. S N one reaction में हमको पता है कि स्टेरिक फैक्टर जो होता है, बहुत ही अगर सबस्ट्रेट मालिक्यूल जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से लगे हुए हैं, डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ, तो एस एन वन रिएक्शन में जो होता है स्टेरिक फैक्टर जो होता है वो फेवर करता है एस एन वन रिएक्शन को, क्योंकि कार्बोकेटायन बन, बनेगा तो कार्बोकेटायन पे जितना बड़े ग्रुप्स लगे होंगे, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जितना ज़्यादा लगे होंगे, वहाँ पे क्या हो जाएगा, वो एस एन टू रिएक्शन उतना ही ज़्यादा फास्ट होगा, फेवर एस एन वन रिएक्शन। क्योंकि ऐसे अगर हम लोग एस एन टू रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पे एस एन टू रिएक्शन में जो होता है बैक साइड अटैक होता है न्यूक्लियोफाइल का, इसलिए स्टेरिक फैक्टर जो होता है यहाँ पे फेवर नहीं करता है। Steric factor does not favour, does not favour S N two reaction. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जैसे हम लोग सारी चीज़ों को डिस्कस किए हैं, ऑलमोस्ट सारे पॉइंट्स को कवर किया गया है। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कुछ आप लोगों को प्रॉब्लम आती है तो हमको आप लोग हमको कमेंट में भेज सकते हैं, तो हम उसके अकॉर्डिंग लेक्चर बना के आप लोग को बता देंगे।